Hello everyone, you are welcome in DSM English Learning class. This is Dhanpal sir. Today we will translate a very short story, The Fisherman and the Fish. Story translation English सीखने में बहुत ही हेल्पफुल है क्योंकि Story translation से हम न्यू वर्ड सीखते हैं, सेंटेंस फॉर्मेशन का पता चलता है, इससे हमारी रीडिंग स्किल्स और लिसनिंग स्किल्स भी डेवलप होती है। स्टोरी टेलिंग हमारी SPOKEN ENGLISH के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इससे हमारा कॉम्प्रिहेंशन भी बढ़ता है। पहले हम इस स्टोरी को करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के लिए रीड करते हैं और इसके बाद वर्ड टू वर्ड और लाइन टू लाइन इसका हम ट्रांसलेट करेंगे। ये स्टोरी है, ये हमारा स्टोरी है, The Fisherman and the Fish. Once when a fisherman cast his net into a pool, he could only catch a tiny fish. The little fish begged to be set free, saying, Please let me go. I am too small. If you catch me when I grow big, I will be of use to you then. The fisherman was clever and remarked, Don't try to befool me. If I let you go now, I will never see you again. So I won't let you go. Moral: a bird in hand is worth two in the bush. चलिए अब इसका ट्रांसलेट करते हैं। The fisherman and the fish यानी कि मछुआरा और मछली। वंस यानी कि एक बार, when a fisherman यानी कि एक मछुआरे ने, जब एक मछुआरे ने कास्ट his net, net यानी होता है जाल, कास्ट यानी डालना, इनटू अ पूल, पूल यानी कि तालाब, यानी कि एक बार जब एक मछुआरे ने तालाब में अपना जाल डाला, he could only catch a tiny fish, वह केवल एक अ टीनी फिश, एक छोटी मछली ही पकड़ सका या पकड़ पाया। The little fish begged, begged यानी प्रार्थना करना, the little fish begged to be set free यानी कि उस नन्ही मछली ने, छोटी मछली ने उसे सेट फ्री यानी कि छोड़ना, मुक्त करना, आज़ाद करने के लिए उससे प्रार्थना किया। सेइंग यह कहते हुए कि प्लीज़ let me गो, कृपया मुझे जाने दो।
I am too small, मैं बहुत छोटी हूँ। If you catch me when I grow big, if you catch me यदि तुम मुझे पकड़ोगे, व्हेन आई ग्रो बिग यानी कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी, तो I will be of use to you then, I will be of use to you then यानी कि तब मैं तुम्हारे लिए उपयोगी रहूँगी। यानी कि मछली जो है उसने उससे कहा कि यदि तुम मुझे, if you catch me when I grow big यानी कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तब तुम मुझे पकड़ोगे, तब मैं तुम्हारे लिए बहुत ही उपयोगी रहूंगी। The fisherman was clever यानी कि मछुआरा बहुत ही चालाक था। एंड रिमार्क्ड और उस मछुआरे ने जवाब दिया या उसने टिप्पणी किया कि don't try to befool me यानी कि मुझे मूर्ख बनाने की कोशिश मत करो। Don't try to be befool me मुझे मूर्ख बनाने की कोशिश मत करो, बीफुल मूर्ख बनाना। If I let you go now यदि मैं तुम्हें अब जाने दूंगा तो I will never see you again तो मैं तुम्हें दोबारा नहीं देख पाऊंगा, कभी भी दोबारा नहीं देख पाऊंगा। So I won't let you go इसलिए मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। इसका मोरल है, ऐसे नैतिक शिक्षा मिलती है, bird in hand is worth, worth and लायक या योग्य, two in the bush, bush यानी होता है झाड़ी, यानी कि हाथ का एक पक्षी झाड़ी के दो पक्षियों के बराबर है। यानी कि हाथ कहने का मतलब ये है कि हाथ का एक पक्षी झाड़ी के दो पक्षियों के बराबर या समथिंग है। यानी कि झाड़ी के दो पक्षी से अच्छा है कि हमारे हाथ में जितना भी है उतना हमारे लिए बेहतर है। तो ये हमारा स्टोरी हो गया है। यदि आपको ये स्टोरी पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching the video. Next video में फिर मिलते हैं।